नमस्कार दोस्तो, मेरे यात्रा ब्लॉग में आप सभी लोगों का हार्दिक अविनंदन है दोस्तो दोस्तो, राष्टवती भवन के प्रांगण के परवेश द्वार पर केंद्रिय अस्तम्भों के पीच तीसरी सताब्दी ईसापुरु के बलुवा पत्थर से बने असोक अस्तम्भ का बैल सिर्ष एक आसन पर अस्थापित है दोस्तो दोस्तो इसे उत्तर पस्चिम बिहार में इसकी खोज के अस्तल से यह नाम पड़ा है दोस्तो दोस्तो उस अस्तल का नाम क्या है क्या आपको पता है अगर दोस्तो अगर पता है तो मुझे मेरे कमेंट मॉक्स में कमेंट करें दोस्तो और धन्यवाद दोस्तो दोस्तो आई ह तो इस अस्थल का नाम सायद नंदगर्ण पस्चिम चंपारन है, दोस्तों फिर भी दोस्तों अगर आपको पता है इस अस्थल का नाम तो मुझे कमेंट जरूर करें, लाइक करें, सबस्ट्राइब करें दोस्तों दन्यवाद